आज आपके मैट्रिक बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए जो सेंटअप एग्जाम 2023 का आयोजन हो रहा है उसमें Social Science और साइंस का एग्जाम होगा। दोनों का प्रश्न पत्र और सब्जेक्टिव आपको ध्यान से समझना है। क्योंकि साइंस में देखिए आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो से कितना प्रश्न पूछा गया, कितना का उत्तर लिखना है, ये आपको समझकर सभी प्रश्न का उत्तर आपको नहीं लिखना है। उसी तरह समाजिक विज्ञान में भी काफी सेगमेंट है, तो पूरा आइए समझ लेते हैं कि आज के पेपर में आपको किस रूप में उत्तर लिख कर आना है। प्रथम पाली में आपका साइंस का एग्जाम होगा, 80 ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछा गया है। आगे मैं 80 में 80 का सही उत्तर बताऊंगा, इसमें से मात्र आपको जो इच्छा हो 40 बनाइएगा, ठीक है। फिर सब्जेक्टिव में देखिए किस रूप में प्रश्न आया है। सबसे पहले आपको भौतिकी शास्त्र के लघु उत्तरीय प्रश्न आपसे पूछे गए 1 से 8 तक, जिसमें से 4 प्रश्न का उत्तर देना है। इसमें से कोई चार आप बना सकते हैं। जैसे दूसरे नंबर पे पूछा गया है नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत क्या है, कोई दो उदाहरण है तो उसका उत्तर मैं यहाँ पे लिख दिया हूं। फिर तीसरे नंबर पे था कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन की क्या शर्त है, तो यहाँ पे शर्त लिख दिया गया है। फिर देखिए चौथे नंबर पे आपसे पूछा गया था कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण से आप क्या समझते हैं, तो उसका उत्तर है। फिर आगे पूछा गया था कि विद्युत में 5 नंबर पे प्रश्न था कि विद्युत की घरेलू आवश्यकता को पूरा करने के लिए सौर पैनलों में उपयोग में कौन सी रुकावटें होती है, जो कम दक्षता और अधिक लागत, ये सब प्रश्न था, मतलब इसका उत्तर यही होगा। तो 4 प्रश्न का उत्तर लिखना था, 4 प्रश्न का उत्तर यहाँ पे कंप्लीट कर दिया गया है। फिर आगे फिजिक्स से 9 से 10 तक दीर्घ उत्तरीय प्रश्न था, जिसमें से एक का उत्तर लिखना था। तो 10 नंबर पे पूछा गया इंद्रधनुष क्या है, इसका निर्माण कैसे होता है, सचित्र समझाएं। तो यहाँ पे देखिए चित्र के साथ इंद्रधनुष क्या है, उसका निर्माण कैसे होता है समझा दिया गया। तो आपका फिजिक्स यहाँ पे उत्तर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। फिजिक्स का पूरा 4 आपका लघु उत्तरीय और एक दीर्घ उत्तरीय। फिर आगे रसायन शास्त्र से लघु उत्तरीय प्रश्न क्वेश्चन नंबर 11 से 18 तक पूछा गया है, जिसमें से 4 का उत्तर लिखना है। इसमें से 11 पर प्रश्न था कि आधुनिक आवर्त सारणी के नियम को लिखे, तो नियम है। यहाँ पे देखिए 14 नंबर प्रश्न पे आपसे पूछा गया था कि अवक्षेपण अभिक्रिया क्या है, उदाहरण के साथ समझाइए, तो यहाँ पे उदाहरण के साथ समझा दिया गया है। फिर अगला प्रश्न पूछा था कि चिप्स की थैली में कौन सी गैस भरी जाती है और क्यों, तो यहाँ पे आप जानते हैं नाइट्रोजन गैस भरी जाती है ताकि चिप्स खराब न हो पाए, तो यहाँ पे उसका उत्तर है। फिर अगला प्रश्न था उदासीनीकरण अभिक्रिया क्या है, दो उदाहरण दे, तो यहाँ पे उदासीनीकरण अभिक्रिया का परिभाषा और दो उदाहरण, ताकि जिस रूप में प्रश्न पूछे साइंस में उसी तरह उत्तर लिखना चाहिए। तो 4 यहाँ पे देखिए आपका केमिस्ट्री में भी उत्तर कंप्लीट हो गया, 1 2 3 4। फिर आपके 19 और 20 नंबर पे केमिस्ट्री से ही दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछा गया है, एक प्रश्न का उत्तर लिखना है। तो 20 पे था कि पीएच क्या है और पीएच का दैनिक जीवन में महत्व, तो यहाँ पे ऐसे लिख दीजिएगा। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न तो थोड़ा सा बड़ा लिखना पड़ेगा, आपका पूरा उत्तर केमिस्ट्री का कंप्लीट हो गया। फिर आप आगे बढ़ेंगे तो जीव विज्ञान में आज आपको उत्तर लिखना है, प्रश्न 21 से 28 तक जीव विज्ञान का मिलेगा लघु उत्तरीय, जिसमें से 4 प्रश्न का उत्तर देना है। तो 21 नंबर में पूछा था कि आपसे कि आणविक जाति वृत्ति क्या है, तो उसका यहाँ पे उत्तर तैयार कर दिया गया है। 22 नंबर पे आपसे पूछा था कि जैविक आवर्धन से आप क्या समझते हैं, तो उसका उत्तर है यहाँ पे। फिर अगला प्रश्न था कि डायलिसिस का सिद्धांत क्या है, परितंत्र किसे कहते हैं, तो 4 का उत्तर कंप्लीट हो गया।
फिर आपका आगे जो है 29 और 30 नंबर पे अंतिम प्रश्न है, 30 नंबर 29 और 30 पे आपसे पूछा गया था कि मतलब कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जीव विज्ञान से एक का उत्तर लिखना था। तो एक प्रश्न था 30 नंबर पे, यहाँ पे पर्यावरण क्या है, इसके संरक्षण के लिए उपाय बताइए। तो यहाँ पे पर्यावरण क्या है, उसके संरक्षण का उपाय बता दिया गया है। तो इतना आपको प्रश्न हर एक सेगमेंट से जितना जितना मैं बताया हूँ बिल्कुल ऐसे ही आपको लिख कर आना है, तभी साइंस में आपको पूरा अंक मिलेगा। और आज 40 ऑब्जेक्टिव और 40 अंक का एक कंप्लीट हुआ। पहले आइए मैं आपको सामाजिक विज्ञान का भी उत्तर कैसे लिखना है वो समझा दे रहा हूँ, फिर हम लोग चर्चा करेंगे कि कैसे पीडीएफ डाउनलोड करेंगे और ऑब्जेक्टिव का उत्तर कहां से मिलेगा। ध्यान से देखिएगा, सामाजिक विज्ञान को ध्यान से समझिएगा। द्वितीय पाली में आपका सामाजिक विज्ञान का परीक्षा होगा, इसमें भी 80 ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछा गया। आगे मैं 80 का उत्तर बताऊंगा, उसमें से कोई 40 बनाइएगा। सब्जेक्टिव में कितना प्रश्न लिखना है आज आपको, तो सबसे पहले इतिहास से प्रश्न पूछा गया लघुत्तरीय प्रश्न 1 से 6 तक, जिसमें से 3 प्रश्न का उत्तर लिखना है। पहला प्रश्न है कि मेटरनिक युग क्या है, उसका उत्तर है। फिर कोई 3 का उत्तर लिखना था, तो तीसरे नंबर प्रश्न था कि हो ची मिन्ह मार्ग क्या है, तो उसका उत्तर है। 6 नंबर प्रश्न था निरौद्योगिकरण से आप क्या समझते हैं, तो उसका उत्तर यहाँ पे तैयार कर दिया गया है। फिर प्रश्न संख्या 7 से 8 तक इतिहास के दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, जिसमें से एक का उत्तर देना है। तो जर्मनी के एकीकरण में बिस्मार्क की भूमिका, तो यहाँ पे पूरा भूमिका है, थोड़ा सा बड़ा होगा कॉपी पे आप इसको नोट डाउन करेंगे तो, क्योंकि यहाँ पे छोटा छोटा एडजस्ट किया गया है, तो ये थोड़ा सा दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है तो बड़ा आपको लिखना है। इतिहास से बस इतना ही प्रश्न का उत्तर लिखना है, 3 लघु उत्तरीय और एक दीर्घ उत्तरीय। फिर आगे आपको राजनीति विज्ञान से प्रश्न मिलेगा एग्जाम में। आज लघु उत्तरीय प्रश्न 9 से 12 तक पूछा गया, 2 प्रश्न का उत्तर मात्र लिखना है। तो एक प्रश्न था 9 नंबर पे दल बदल विरोधी कानून क्या है, 10 पे था कि सामाजिक विभाजनों को हल करने का सबसे अच्छा तरीका, तो यहाँ पे उसका उत्तर है। फिर 13 और 14 पर आपसे पॉलिटिकल साइंस दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछा गया, एक का उत्तर लिखना था। तो 14 नंबर पर प्रश्न था कि भारतीय संघीय शासन व्यवस्था की विशेषता, तो उसका उत्तर मैं यहाँ पे कंप्लीट तैयार कर दिया हूं। ध्यान से समझ लीजिएगा, इसी रूप में आपको उत्तर लिखना है। अर्थशास्त्र से फिर आगे लघु उत्तरीय प्रश्न पूछा गया है, 15 से 18 तक 2 प्रश्न का उत्तर देना है। तो एक था समावेशी विकास से आप क्या समझते हैं, और अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए कि भारतीय पूंजी बाजार को परिभाषित करें, तो उसका उत्तर है। फिर आगे प्रश्न संख्या 19 और 20 पे अर्थशास्त्र से ही दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछा गया है, एक का उत्तर लिखना है। तो 19 पे प्रश्न था कि सेवा क्षेत्र के विकास में बुनियादी सुविधाओं का क्या योगदान है, तो उसका उत्तर मैं आपके लिए तैयार कर दिया हूं। फिर आगे है भूगोल सेगमेंट से प्रश्न, भूगोल से लघु उत्तरीय प्रश्न 21 से 26 तक पूछे गए हैं, 3 का उत्तर लिखना है। तो 21 पे प्रश्न था कि पवन अपरदन वाले क्षेत्र में कृषि की कौन सी पद्धति उपयोगी मानी जाती है। 22 पे प्रश्न था कि लौह अयस्क के प्रकार का नाम बताइए। फिर 26 पे प्रश्न पूछा था कि अनवीकरणीय संसाधन के दो उदाहरण, तो 3 आपका कंप्लीट हो गया उत्तर। फिर 27 और 28 पे भूगोल से दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछा गया, एक का उत्तर लिखना है। तो 28 पे प्रश्न था कि मृदा संरक्षण पर एक निबंध लिखिए, तो पूरा यहाँ पे विस्तार से उत्तर आपके लिए तैयार कर दिया गया है, ठीक है।
फिर आगे आपदा प्रबंधन से लघु उत्तरीय प्रश्न पूछा गया है, प्रश्न क्रमांक 29 से लेकर 32 तक, जिसमें से दो का उत्तर लिखना है। तो 29 पे था कि प्राकृतिक आपदा के दो उदाहरण और हेम रेडियो क्या है, तो उसका उत्तर। और आप जानते हैं आपदा प्रबंधन से कोई भी दीर्घ उत्तरीय प्रश्न नहीं पूछा जाता है। तो पूरा यहाँ पे ऐसे स्पष्ट हेडिंग डाल डाल कर तब लिखिएगा कि आप किस सेगमेंट का आंसर दे रहे हैं, ताकि एग्जामिनर को आंसर चेक करने में कोई भी दिक्कत नहीं हो। तो ऐसे ही आपको सामाजिक विज्ञान में पूरा इतना प्रश्न का उत्तर लिख कर आना है। चलिए मैं बता दे रहा हूँ कि शानदार पीडीएफ इसको डाउनलोड कर लीजिएगा और लिख भी लीजिएगा कॉपी में, क्योंकि मैट्रिक बोर्ड एग्जाम के लिए भी संभावित प्रश्न है और सेंटअप एग्जाम का तो ओरिजिनल question paper है ही। तो इसे कहां से डाउनलोड करेंगे और ऑब्जेक्टिव का उत्तर कहां से देखेंगे। आज के विज्ञान और सामाजिक विज्ञान का question paper आंसर के साथ डाउनलोड करने के लिए अपने मोबाइल फोन का कोई भी ब्राउजर ओपन करके गूगल सर्च बॉक्स में आइए और इस चैनल का नाम A R career point spelling जो लिखा हुआ रहा होगा सही सही टाइप करके सर्च कीजिएगा, आपके सामने सर्च रिजल्ट आ जाएगा। सबसे ऊपर देखिए A R career point dot com official website show होगा। सिंपल सा आपको इस वेबसाइट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करके नीचे की तरफ बढ़िएगा, आ जाइएगा टेंथ क्लास के सेक्शन में। देखिए नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो क्लास टेंथ के सेक्शन में यहाँ पे सबसे ऊपर है साइंस और Social science. यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर Social science, फिर उसके नीचे साइंस। जिस विषय का देखना है, जैसे मैंने साइंस को देखना है तो मैंने साइंस पे क्लिक किया। यहाँ पे देखिए साइंस एग्जाम के बारे में एक एक जानकारी आपके सामने कुछ इस तरह ओपन हो गया। यहाँ पे पूरा 80 में 80 का सही उत्तर है, कोई 40 आपको इसमें से बना लेना है। सब्जेक्टिव का पीडीएफ जो मैं दिखा रहा था, तो सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर पीडीएफ जो बना है इसके सामने क्लिक here है, इस पर क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिएगा। यहाँ से देख देख कर भी आप लिख सकते हैं, यहाँ पे पूरा उत्तर अपडेट कर दिया गया है। उसी तरह आपको मान लीजिए मैंने साइंस का बताया, Social science का चाहिए तो फिर इसी तरह क्लास टेंथ वाले सेक्शन में आपको आना होगा। यहाँ पे देखिए है क्लास टेंथ का सेक्शन और यहाँ पे साइंस का हम लोग क्लिक किए हैं, सबसे ऊपर है Social science का। सिंपल सा आपको इस पर क्लिक करना, जैसे मैंने आपके सामने यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करेंगे, देखिए सामाजिक विज्ञान एग्जाम के बारे में एक एक जानकारी ओपन हो जाएगा। नीचे की तरफ बढ़िएगा, यहाँ पे 80 में 80 का सामाजिक विज्ञान का सही उत्तर है, कोई 40 आपको बना लेना है। फिर नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर पीडीएफ यहाँ पे क्लिक here बना है, इस पे क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ से देख देख कर भी लिख सकते हैं। देखिए पूरा अपडेट हो चुका है। तो आज सामाजिक विज्ञान और विज्ञान का एग्जाम है, दोनों का प्रश्न पत्र उत्तर के साथ A R career point dot com website के क्लास टेंथ वाले कैटेगरी में अपडेट हो चुका है। जल्दी से आकर डाउनलोड करके तैयारी कर लीजिए। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।